शहरवासियों में कैंसर के प्रति जागरूकता हो, इस उद्देश्य से एच सी जी कैंसर हॉस्पिटल की ओर से व्हील्स ऑफ होप के तहत साइक्लोथॉन का आयोजन किया गया। इस दरमियान नागरिकों का अच्छा प्रतिसाद इस साइक्लोथॉन को मिला, ऐसा एच सी जी के डायरेक्टर डॉक्टर अजय मेहताम ने कहा।
आज के समय में पूरा विश्व कोविड से डरा हुआ है। पिछले दो साल से हर कोई इस खतरनाक वायरस से जूझ रहा है। बढ़ते प्रदूषण और बदलते पर्यावरण के कारण आए दिन तरह तरह की नई बीमारियां लोगों को अपना शिकार बना रही है, जिसके कारण वैज्ञानिकों में काफी डर बना हुआ है। इन्हीं खतरनाक बीमारियों में से एक बीमारी है कैंसर। इस बीमारी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए प्रतिवर्ष विश्व भर में चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ तैंतीस में इस दिन को मनाने की शुरुआत हुई थी। इस दिन दुनिया भर में कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाने और इसके संकेतों को लोगों तक पहुंचाने के लिए कई तरह के कार्यक्रम रखे जाते हैं, ताकि लोग सही समय पर इसकी पहचान कर सके। इसी चीज़ को समझते हुए एच सी जी कैंसर हॉस्पिटल की ओर से व्हील्स ऑफ होप के तहत साइक्लोथॉन का आयोजन किया गया। इस दरमियान नागरिकों का अच्छा प्रतिसाद इस साइक्लोथॉन को मिला है। एच सी जी के डायरेक्टर डॉक्टर अजय मेहताम ने कहा। वहीं उन्होंने आगे बताया कि इस साइक्लोथॉन के तहत तेलनखेड़ी से H C G cancer hospital Kalamna तक का कुल उन्नीस किलोमीटर का सफर तय किया जाएगा।
देखो, fourth February international cancer awareness day करके मनाया जाता है और उसी अवसर पर हमने एक साइक्लोथॉन रखे हैं, साइकिल रैली रखे हैं, जिससे nagpur वासियों को पता चल जाए कि आज कैंसर अवेयरनेस होने जा रहा है nagpur में। और हमको बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है, कम से कम चार सौ लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और ये यहाँ से तेलंगखेड़ी से शुरू होके हमारे hospital H C G hospital Kalamna ring road तक जाएगा। ये दूरी कम से कम उन्नीस किलोमीटर्स की है और वहाँ पर भी हमने कोई छोटा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है। ये सब कैंसर अवेयरनेस के तहत किया है।
इस वक्त उन्होंने कैंसर के प्रति जागरूकता की कमी पर जोर दिया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहन के साथ दिशा अटवा, B C N news Nagpur.